देखिए, आज हम डिस्कस करेंगे Get, Get के complete thirty plus uses, means get किन किन कंडीशंस में, किन किन यूजेस में, या फिर कहाँ कहाँ किन किन सिचुएशंस के अकॉर्डिंग Get का यूज़ करते हैं, वो कंप्लीट जो थर्टी या थर्टी प्लस जो कंडीशंस बन सकती हैं वो सारी सारी कंडीशंस मैंने यहाँ पर कवर करने की कोशिश की है। मैंने यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश का समावेशन किया है, मीन्स मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों को यहाँ पर समझाने की कोशिश की है कि सेंटेंस की हिंदी और इंग्लिश कैसे बन सकती है। मीन्स अगर हमारे माइंड में कोई सेंटेंस हिंदी में आता है तो उस हिंदी वाले सेंटेंस को हम किस तरह से ले जाएंगे Get के थ्रू, या Get का यूज़ वहाँ पर कैसे करेंगे, तो वो सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे बहुत ही ज़्यादा डिटेल में। सेशन बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, आप जुड़े रहें और बिल्कुल ही अच्छी तरह से सीखते रहें। तो अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं जानकारी दे देना चाहता हूँ कि यूट्यूब पर मैंने कंप्लीट ग्रामर जो है तीन सौ से ज़्यादा वीडियोस पढ़ा रखा है, जिसकी सम्पूर्ण Arranged Free Paid English Grammar करके एक प्लेलिस्ट बनी, उसमें चले जाना। उसमें सारे वीडियोस हैं जो कि हर एग्ज़ाम के लिए वैलिड हैं और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, मतलब लगभग मैंने पचास से ज़्यादा तरह के चैप्टर्स मैंने पढ़ा रखे हैं, वो सारे कवर हैं। अगर आप उनके नोट्स मंगवाना चाहते हो हार्ड कॉपीज़ अपने घर पर, तो आप इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। कॉल रिसीव अगर नहीं होती है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हो, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। बाकी के किसी भी जानकारी के लिए नोट्स कैसे हैं, कहाँ मिलेंगे, कितने दिनों में है, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। हाँ, डाउट्स पूछ लें यहाँ पर, कॉल या व्हाट्सएप मत करना, आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर लेना, वहाँ पे मैं सारे डाउट्स वगैरह बातचीत करता हूँ। तो बेसिकली आप मुझे यूट्यूब, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम और टेलीग्राम सभी जगह फॉलो कर सकते हो। और अगर नोट्स अगर आपको चाहिए तो उस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। डिस्कस करने के लिए इन प्लेटफॉर्म पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो। देखिए, अगर हम Get के बारे में बात करें तो Get एक वर्ब है, ये एक वर्ब है तो इसके कोई ना कोई फॉर्म भी होंगे। इसके अगर प्रेजेंट सिंपल या प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात करते हैं तो प्लूरल सब्जेक्ट के साथ में ये Get के रूप में लिखी जाती है, जैसे I get up early in the morning, कुछ इस तरह से। अगर बात करें सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में तो Get का फॉर्म होता है gets. क्लियर। अगर बात करें पास्ट के सिंपल यानी कि पास्ट इंडेफिनिट की, तो इसकी फॉर्म होती है गॉट। अगर इसकी थर्ड फॉर्म के बारे में बात करें, have, has या हैड के साथ में, तो ये गॉट के रूप में ही लिखी जाती है। मीन्स इसका second form third form same होता है। फिर बात करें अगर इसकी आईएनजी फॉर्म मीन्स प्रेजेंट पार्ट्स पे लिखी तो इसको लिखा जाता है गेटिंग। अब एक वर्ड और आता है गॉटन, इसका यूज़ मैंने वर्ब एडवांस के अंदर डिटेल में बता रखा है, आप जाकर के वहाँ देख सकते हो। तो फिलहाल हम डिस्कस करें Get के बारे में बहुत ही डिटेल में। तो Get एक वर्ब है जिसका एक मतलब या पहला यूज़ अगर हम देखें तो रिसीव या ऑब्टेन के मतलब होता है, इसका मतलब प्राप्त करना। अब ये बात तो आपको याद रखनी है कि नो पैसिव, इसका हम पैसिव वॉइस नहीं बनाते इस वाले स्ट्रक्चर का। कैसे? Get something to receive समथिंग मतलब कोई चीज़ प्राप्त करना, और टू रिसीव समथिंग और कोई चीज़ प्राप्त करना, मतलब Get या रिसीव करना। जैसे कि आज सुबह मुझे राम से पत्र मिला, आज सुबह मुझे राम से पत्र मिला। अब यहाँ पर मिलना, प्राप्त करने का कुछ सेंस निकल रहा है, तो हम इसको कैसे बना सकते हैं? I got a letter, I got a letter प्राप्त हुआ। हम चाहें तो यहाँ पर रिसीव्ड लिख सकते हैं या ऑब्टेन्ड लिख सकते हैं, तो इन दोनों की जगह पर हम वहाँ पर Get का यूज़ करेंगे। I got a letter from Ram, Ram से मुझे लेटर प्राप्त हुआ। कब प्राप्त हुआ? दिस मॉर्निंग, आज सुबह। तो बेसिकली आपको ये समझना है कि यहाँ पे गॉट का मतलब जो निकल रहा है इस सेंटेंस के अंदर, उसका मतलब है रिसीव करना। और एक ग्रामर का स्ट्रक्चर आपको ये भी याद रखना है कि जब भी मॉर्निंग, आफ्टरनून जो भी आपके फ्रेजेस हैं, इनके पहले अगर इन द ना मिले और दिस मिल जाए, मतलब मॉर्निंग या आफ्टरनून के साथ में या इवनिंग के साथ में दिस या दैट लगा होता है, तो वहाँ पर इन और द इन दोनों का यूज़ नहीं करते, केवल दिस ही रहता है। क्लियर? एक और सेंटेंस देखते हैं, तुम्हें बर्थडे में क्या मिला, मतलब तुम्हारा बर्थडे था और तुमसे कोई पूछा कि तुम्हें बर्थडे में क्या मिला, तो हम कैसे पूछ सकते हैं? व्हाट, हम चाहें तो व्हाट पूछ सकते हैं, जैसे कि what did you get for your birthday, तुम्हें बर्थडे में क्या मिला। अब आपको ध्यान ये देना है कि मे के लिए मैंने यहाँ पर इन नहीं लगाया है, ठीक है। क्यों नहीं लगाया? क्योंकि Get फॉर योर बर्थडे एक कॉलोकेशन की तरह लिखा जाता है। कॉलोकेशन मतलब होता है एक रेडीमेड फ्रेज। आप चाहें तो इस सेंटेंस में व्हाट प्रेजेंट्स भी लिख सकते हो। अब व्हाट प्रेजेंट्स ना लिखूं और केवल व्हाट से सेंटेंस बोलता हूं तो बर्थडे से एक बात ये समझ में आ जाती है कि यहाँ पे कोई ना कोई ये बात चल रही है कि तुम्हें बर्थडे में क्या मिला, इसका मतलब कोई ना कोई प्रेजेंट के बारे में ही बात चल रही है। तो आप चाहो तो व्हाट या व्हाट प्रेजेंट्स यहाँ पर लिख सकते हो। फिर एक और देखते हैं, वह लगभग 40 करोड़ रुपए प्रति वर्ष कमाता है। अब यहाँ पर किसका सेंस हुआ? कमाने का। तो हम कमाने का मतलब अर्न, हम चाहें तो अर्न की जगह क्या लिख सकते हैं? ही gets. हम चाहें तो अर्न की जगह पर gets का यूज कर सकते हैं। He gets about rupees forty crore a year, प्रति वर्ष का मतलब आ ईयर। आर्टिकल में सीख रखा हम लोगों ने कि ए और एन जो है प्रति का सेंस निकालता है। तो बेसिकली हमें एक बात ये समझ में आई कि अर्न्स की जगह पर हम लोग gets का भी यूज़ कर सकते हैं। क्लियर? एक और देखें, इस कमरे में बहुत कम सूर्य की रोशनी आती है। अब यहाँ पर आने का सेंस क्या निकला? दिमाग ये बोलेगा कि यहाँ पर या तो कम्स होगा या फिर यहाँ पर अपीयर होगा, यही तो दिमाग कहेगा। तो इसका एक ट्रांसलेशन Get से भी बन सकता है, जैसे कि this room gets very little sunshine. Hindi में सेंटेंस देखने काफ़ी टफ लग रहा है, लेकिन इंग्लिश बिल्कुल सिंपल हो सकती है। This room gets very little sunshine. अब कुछ लोग ये कहेंगे सर कि द रूम तो इसका कोई ऑब्जेक्ट है नहीं यहाँ पर, मतलब कोई सब्जेक्ट तो है नहीं, तो gets आपकी एक्टिव वॉइस में कैसे लिखी, तो पैसिव वॉइस में होनी चाहिए। भाई मैं ये कह रहा हूँ कि इस कमरे में रोशनी बहुत कम आती है, इस रूम को बहुत कम रोशनी प्राप्त, यानी सूर्य की रोशनी बहुत कम प्राप्त होती है। इट मीन्स यहाँ पर काम जो हो रहा है वो नेचुरली हो रहा है, कोई ऐसा नहीं कि सूर्य की रोशनी लाया और पकड़ के कमरे में लाया, नहीं, अपने आप काम चल रहा है। जब काम अपने आप होता है तो वो आपका सेंटेंस एक्टिव वॉइस से बनता है। ये डिस्कशन मैंने वर्ब के एडवांस लेक्चर में डिटेल में कर रखी है, आप जा कर के देख सकते हो। फिर एक और बात करें, मुझे तो झटका ही लग गया जब मैंने बिल देखा। मतलब जैसे मेरे पास बिल आया तो मैं झटका लगा, अरे इतना सारा, इतना बड़ा बिल। तो अगर मैं इस तरह से सेंटेंस को लिखना चाहूँ तो इसको मैं लिख सकता हूँ आई गॉट अ शॉक, मुझे तो झटका ही लग गया। When I saw the bill, जब मैंने बिल देखा मुझे तो झटका ही लग गया या झटका सा लग गया, मैं स्तब्ध रह गया। आपको जो भी हिंदी बोलनी बोल सकते हो। तो झटका लगना मतलब यहाँ पर गॉट, और झटके हो जाएगी शॉक। तो लगा यहाँ पर, अब लगने की इंग्लिश क्या होगी वो आपको समझनी है। तो लगना है, कहीं कमाना है, कहीं आना है, तो इन सभी के लिए हम लोग Get का यूज़ कर सकते हैं। मुझे लगता है कि वह अपनी जॉब से ऊब गया है, कैसे बनेगा? आई Get द इम्प्रेशन. आप चाहो तो आप ऐसे ले सकते हो आई थिंक, मुझे ऐसा लगता है। अब आई थिंक की जगह आप इसको ऐसे ले सकते हो आई Get द इम्प्रेशन, मुझे कुछ ऐसा इंप्रेशन मिला उसकी तरफ से that he is bored with this job, with his job, वह अपनी जॉब से बोर हो गया है। तो बेसिकली अब लगने के लिए जो थिंक वर्ड आता है अपने माइंड में, उसकी जगह हम लोग इस, इसको भी Get को इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। आई Get द इम्प्रेशन, थोड़ा सुनने में अच्छा लगता है, एक नया तरीका बोलने का हो गया, नया तरीका लिखने का हो गया, और ये Get से भी बन सकता है कि हमें ये चीज़ भी समझ में आ गई है। फिर एक सेंस होता है टू ऑब्टेन समथिंग या Get समथिंग, कोई चीज़ प्राप्त करना, इसका ही पैसिव वॉइस नहीं बनेगा। जैसे कि तुमने वो स्कर्ट कब खरीदी, तुमने वो स्कर्ट कब खरीदी। अब यहाँ पे किस सेंस का मतलब है खरीदना, खरीदने का मतलब where did you get that skirt, तुमने वो स्कर्ट कहाँ से खरीदी। अब आप चाहें तो Get की जगह बाई का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं इस सेंटेंस में बाई ना बोलूँ, मैं कहूँ where did you get the that shirt, या स्कर्ट है या पेंट है या पेंट्स है, जो भी आपका है, मैं कहूँ वो तुम्हें कहाँ से मिला, इसका मतलब मैं मिलने का सेंस निकाल रहा हूँ, खरीदने का। क्लियर? तो मैं अगर ये कहूँ कि तुमने वो या तुम्हें वो स्कर्ट कहाँ से मिली, तो इसका मतलब पाना भी हो सकता है और खरीदना, दोनों सेंस में Get का यूज़ हम लोग कर सकते हैं। नेक्स्ट, क्या तुमने कंसर्ट के लिए टिकट्स के लिए व्यवस्था कर ली है या टिकट्स ले लिए हैं या ले लिए। अगर मैं कहूँ क्या तुमने कंसर्ट के लिए टिकट्स ले लिए, या तो मैं इतना बोलूँ या मैं इतना बोलूँ क्या तुमने टिकट्स, अ, कॉन्सर्ट के लिए टिकट्स ले लिए या व्यवस्था कर ली थी, मैं दोनों सेंटेंस कैसे बोल सकता हूँ? उन दोनों का ट्रांसलेशन केवल एक ही बनेगा, did you manage to get tickets for the concert. अब ध्यान दो यहाँ पर व्यवस्था कर लेना बोलो चाहे ले लेना बोलो, दोनों के लिए Get का यूज़ हम लोग इस तरह से कर सकते हैं। याद रखना Get एक बहुत बड़ी फैमिली है, इसके काफ़ी ज़्यादा यूजेस हैं, उनको आपको डिटेल में एक एक करके समझना है। फिर एक और सेंटेंस देखते हैं, उसने अच्छी तरह से देखने के लिए दरवाज़ा काफ़ी खोल दिया। मतलब उसे थोड़ा अच्छी तरह से देखना इसलिए उस दरवाज़ा थोड़ा सा और ओपन कर दिया, सही से दिख नहीं रहा था, दरवाज़ा थोड़ा खुला था इसलिए उसने उसको काफ़ी खोल दिया है। इस सेंटेंस को समझने के लिए she open the door, she open the door to get a better look. अब देखो यहाँ पर Get अ बेटर लुक, अच्छी तरह से देखने के लिए। अब देखो यहाँ पर देखने के लिए तो आपका लुक आ गया है, लेकिन get a better look, have a look, have a look है, Get अ बेटर लुक है, ये फ्रेजेस तौर पर यूज़ होते हैं। तो इस वाले फ्रेज को बनाने के लिए या देखने के लिए और समझने के सेंस में हम लोग यहाँ पर Get का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट, कुछ नींद लेने की कोशिश करो। हम किसी से बोलते हैं ना कुछ नींद लेने की कोशिश, नींद आ जाए, थकावट दूर हो जाए। जब हम कुछ इस तरह से बोलते हैं तो हम इसको बोल सकते हैं try to get some sleep. अब यहाँ पर स्लीप देखा जाए तो एक मेरा वर्ब होता है जिसकी अलग-अलग फॉर्म्स होती हैं, लेकिन यहाँ पर ये आपका एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव बगल में आ गया आपका नाउन, तो ये नाउन की तरह काम कर रहा है। Try to get some sleep, कुछ नींद लेने की कोशिश करो। तो यहाँ पर Get का यूज जो है वो ऑब्टेन प्राप्त करना या लेने के सेंस में यूज हुआ है। फिर एक और देखें, उसे ठीक अभी अभी नई जॉब मिली है, उसे ठीक अभी अभी नई जॉब मिली है, तो मिलने के सेंस में Get का यूज़ कर सकते हैं। He has just got a new job, has की वजह से थर्ड फॉर्म आया है और अभी अभी की इंग्लिश आई बीच में जस्ट, जो कि आपका एडवर्ब है। इस तरह से इसका सेंटेंस हम लोग बना सकते हैं। नेक्स्ट, Get का यूज़ होता है Get समथिंग फॉर समबडी, किसी इंसान के लिए कोई चीज़ प्राप्त करना या लेना। जैसे कि क्या तुमने अपनी माँ के लिए प्रेजेंट ले लिया है, मतलब माँ हो गई समबडी और समथिंग हो गया प्रेजेंट। अब देखें इसका कैसे बनेगा। Did you get a present, get के बाद समथिंग आया, समथिंग आया है, फॉर आया, हाँ फॉर आया, फॉर का समबडी आया, हाँ आया है।
अब यहाँ पर Get का मतलब बाई का ही सेंस है। क्या तुमने अपने माँ के लिए प्रेजेंट खरीद लिया है? तो हम खरीदने जगह बाई का यूज़ करते हैं और हम लोग Get का यूज़ भी कर सकते हैं, जो हमने अभी अभी देखा था। तो जो स्ट्रक्चर यहाँ पर लिखा हुआ है ये वाला ठीक यहाँ पर ऐसे फॉलो हुआ है और इसको ऐसे भी लिखा जाता है। हालांकि सेंटेंस को लिखने के और भी तरीके होते हैं, वो आप अपने देख सकते हो। अब नेक्स्ट सेंटेंस देखें, स्ट्रक्चर समझे पहले। Get समबडी या योरसेल्फ, किसी को कुछ दिलाना या खुद के लिए कोई व्यवस्था करना, कोई चीज़ खुद के लिए अरेंज करना। जैसे कि क्या तुमने अपनी माँ के लिए प्रेजेंट ले लिया, तो did you get your mother a present. अभी देखो क्या था इस वाले सेंटेंस में, यहाँ पर मदर पीछे थी और प्रेजेंट आगे था। अब कुछ लोगों का मन कर रहा होगा उस समय क्या सर कि ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट आगे आ जाए और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट पीछे चलाए तो क्या होगा, तो उसका तरीका यहाँ पर ये है, did you get your mother a present. ये सेंटेंस बिल्कुल सही है, दोनों तरीके से हम सेंटेंस को लिख सकते हैं, दोनों सेंटेंस अपने करेक्ट हैं। तुम खुद क्यों कार नहीं ले लेते? मैं कहता हूँ तुम दूसरे कार मांगते हैं तो तुम खुद क्यों नहीं ले लेते अपनी खुद की कार? तो हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, why don't you get yourself a car, तुम खुद क्यों कार नहीं ले लेते हो। तो योर सेल्फ का मतलब यहाँ पर यह है कि जो भी सब्जेक्ट आएगा वो यहाँ पर लिखा जाएगा, उसी का रिफ्लेक्सिव यहाँ लिखा जाएगा और जो चीज़ की ज़रूरत है वो चीज़ यहाँ पर लिखी जाएगी। खुद क्यों नहीं कर लेते हो इस सेंस में। दस हज़ार रुपये में तुम्हें बेसिक मॉडल मिल जाएगा, मतलब कोई चीज़ है जो बहुत महंगी, मैंने कहा कि दस हज़ार खर्च कर लो, उसमें भी तुम्हें ये चीज़ मिल सकती है। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ कि ten thousand rupees will get you the basic model. क्योंकि सेंटेंस को पढ़ने के बाद एक चीज़ ये समझ में आएगी, दस हज़ार रुपये में तुम्हें ये मॉडल मिल जाएगा, लेकिन देगा कौन, सब्जेक्ट तो हमें पता नहीं चल रहा है। तो ये जनरल प्रोसेस में सेंटेंस है, जैसे कि आ, जैसे कि मैं कहूँ कि ऑयल दो सौ रुपये किलो किलो बिकता है, अभी कौन सेल कर रहा है तो आपका वो शॉपकीपर। मैं कहता हूँ कि कंपनी भी तो करती है ना, वेंडर भी तो करते हैं, सभी लोग करते हैं। तो जब सब्जेक्ट नहीं होता तो सेंटेंस को इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं फ्लो में, ten thousand rupees will get you the basic model, sentence बिल्कुल सही है। फिर एक और सेंटेंस देखें, दस हज़ार रुपये में तुम्हें बेसिक मॉडल मिल सकता है। अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो इस तरीका और भी है कि you can get the basic model for rupees ten thousand. मैंने प्रेपोजिशन बताया था कि जब कोई चीज़ का लेन देन होता है तब वहाँ पे हम लोग फॉर का यूज़ करते हैं कि इस इस प्रोडक्ट की कीमत दस हज़ार रुपये है तो हम वहाँ पे उसके आगे फॉर का यूज़ करेंगे, फॉर टेन थाउजेंड रुपीज़। इसको लिखने का तरीका एक ये भी है। फिर अगला है आपका Get समथिंग। Get समथिंग मतलब इसका भी पैसिव वॉइस नहीं बनेगा, लेकिन यहाँ पे ये वर्ब जो है वो ट्रांसटिव के तौर पर यूज़ होगी।
अब यहाँ पे सेंस क्या निकलेगा, टू ऑब्टेन और रिसीव, कोई चीज़ प्राप्त करना, an amount of money by selling something, मतलब कोई चीज़ आपने सेल की उससे जो आपको प्राप्त होगा धन, वो वहाँ पर Get के लिए संग में उसका यूज़ करेंगे। सेंटेंस कैसा है, तुम्हें अपनी कार का कितना मिला, तुम्हें अपनी कार का कितना मिला, इसका मतलब मेरा सेंस कहने का वहाँ पर रुपए। तो मैं कैसे बोल सकता हूँ, how much did you get for your car, तुम्हें अपनी कार का कितना मिला है। अब आपको ध्यान यहाँ पर देना है कि जो चीज़ है, जिस चीज़ से आपको पैसे मिले हैं, उसके ठीक पहले आपको फॉर का यूज़ करना है। अब अगर आगे इसका यूज़ देखें तो ब्रिंग की जगह पर हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ब्रिंग का मतलब यहाँ पर हम लोग फैच, फैच का मतलब क्या है कि कहीं पर जाना और जाकर के किसी इंसान या किसी वस्तु को लाना, मतलब जाकर के लाना। अगर मैं कहूँ जाकर के आओ वापस, जाओ और वापस आओ, तो फैच या ब्रिंग का यूज़ करते हैं। जैसे कि एक यूज हो सकता है इसका, Get समबडी समथिंग क्विक, जैसे कि जाओ और जाकर के कपड़े लाओ, जाओ जाकर के कपड़ा लाओ, तो go and get a cloth, जाओ जाकर के कपड़ा लाओ, ठीक है। तो Get का मतलब है ब्रिंग का यूज़ हम लोग कर रहे हैं। कोई डॉक्टर को बुलाओ, somebody get a doctor, somebody get a doctor, कोई डॉक्टर को बुलाओ, इसका मतलब है कि डॉक्टर को जाओ जाकर के बुला करके लाओ यहाँ पर, ठीक है। तो ब्रिंग की जगह हम लोग Get का यूज़ कर सकते हैं। फिर एक और देखें, मुझे एयरपोर्ट पर जाकर अपनी माँ को लाना है, मतलब मुझे एयरपोर्ट जाना भी है और जाकर के माँ को लाना भी है, मतलब bring. I have to go and get my mother from the airport. अब यहाँ पे कलेक्ट हर का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे Get माई मदर है ना, वहाँ पे Get की जगह हम कलेक्ट माई मदर भी कह सकते हैं, मतलब उनको जा कर के लाना है, तो हम वहाँ पर Get का भी यूज़ कर सकते हैं। एक Get का यूज़ होता है Get समथिंग फॉर समबडी, किसी के लिए कुछ लाना, ये हम पहले भी देख चुके हैं। राम के लिए ड्रिंक लेकर के आओ या लेकर आओ, तो get a drink for Ram. ध्यान से सुनना, राम के लिए ड्रिंक लाओ मैं ये बोल रहा हूँ, तो get Ram, get a drink for Ram. अगर मैं ये कहूँ कि राम के लिए ड्रिंक लाओ, अब देखो सेंटेंस तो दोनों है, लेकिन ध्यान आपको क्या देना है। अगर मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं राम को आगे करूँ और ड्रिंक को पीछे करूँ तो क्या होगा। जैसे अभी हमने पहले देखा था कि प्रेजेंट को पीछे किया था, मदर को आगे किया तो फॉर रिमूव हो गया था, ठीक वही स्ट्रक्चर यहाँ पर लिखा हुआ है कि Get राम अ ड्रिंक, हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। अगर किसी कोई काम खुद करना है तो यहाँ पर your self, her self, my self, जो भी यहाँ पर सब्जेक्ट आएगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हम लोग इसको भी यूज कर सकते हैं। फिर अगला एक यूज होता है पनिशमेंट के तौर पर, get something to receive something as a punishment, मतलब जैसे कि आर्म्ड रॉबरी के लिए, इस चीज़ के लिए उसे ये चीज़ मिली, आर्म्ड रॉबरी के लिए उसे दस वर्षों के लिए जेल भेज दिया।
मतलब क्या हुआ कि Get समथिंग, क्या प्राप्त हुआ, सजा मिली दस वर्षों, किस चीज़ के लिए मिली, इस चीज़ के लिए मिली। तो हम वहाँ पर पनिशमेंट के लिए Get का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसका भी पैसिव वॉइस नहीं बनेगा। कैसे? ही Get what, तो व्हाट की वजह से आंसर ये ट्रांजिटिव वर्ब का दे रहा है, लेकिन इसका पैसिव नहीं बनाएंगे क्योंकि ये जनरल सेंस में लिखा हुआ है। He got ten years for armed robbery. अब यहाँ पे देखो केवल गॉट का मैंने यूज़ किया, he got ten years for armed robbery. इस सेंटेंस का मतलब आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि he was sent to prison for ten years for armed robbery, मतलब उसको दस साल के लिए आर्म्ड रॉबरी के लिए जेल भेज दिया गया है। तो केवल और केवल गॉट जो है वो इतना अंदर जो बड़ा सेंटेंस लिखा है, इतने बड़े का पूरा मीनिंग दे रहा है। तो एक ये भी तरीका होता है लिखने का। एक अलग तरीका होता है ब्रॉडकास्ट के सेंस में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ये भी ट्रांजिटिव वर्ब यहाँ पर होती है, Get जो आपकी होती है ट्रांजिटिव वर्ब होती है, लेकिन इसका भी पैसिव वॉइस नहीं बनता है। अच्छा, मैं बार बार जनरल सेंस में Get का यूज़ जो बोलता हूँ ना, यह आपको हैपनिंग वर्ब के तौर पर देखने मिलेगा वर्ब एडवांस के अंदर स्टार्टिंग वीडियो में, आप जरूर जा कर के देखना। कैसे यूज़ होगा, Get समथिंग, कोई चीज़ प्राप्त करना, to receive broadcast from a particular television और रेडियो स्टेशन, किसी टेलीविज़न स्टेशन या रेडियो स्टेशन कोई विशेष चीज़ कहीं से प्राप्त करना ब्रॉडकास्ट के तौर पर। जैसे कि टेलीविज़न या रेडियो स्टेशन चैनल नंबर पाँच नहीं मिलता है, ठीक है। या फिर मैं ऐसे कह सकता हूँ कि हमारे जो चैनल नंबर पाँच जो है ना वो रेडियो टेलीविज़न पे आता नहीं है, अगर मैं ऐसे बोलना चाहूँ तो हम इसको कैसे ले सकते हैं, we can't get channel number five in our area, हमारे एरिया में चैनल नंबर पाँच नहीं आता है। ये मैं छोड़ दिया यहाँ पर हिंदी में लिखने के लिए, आप यहाँ पर समझ सकते हो इस चीज़ को, क्लियर। फिर एक सेंस बाई का भी होता है जो कि हम लोग देख चुके हैं अभी। बाई का मतलब है टेक भी हो सकता है, हम चाहें तो बाई की जगह टेक का यूज़ कर सकते हैं, और बाई और टेक इन दोनों की जगह यूज़ करेंगे अपने सेंटेंस में Get का। Get something to buy something, समझ में नहीं आया है? देखो तुम कौन सा न्यूज़पेपर खरीदते हो, मतलब कोई चीज़ खरीदने के लिए, जैसे मैगजीन है या न्यूज़पेपर है, उसको खरीदने के सेंस में हम लोग Get का यूज़ कर सकते हैं। Which newspaper do you get, तुम्हें कौन सा न्यूज़पेपर मिलता है, इसका मतलब तुम न्यूज़पेपर कौन सा खरीदते हो, ठीक है। हम चाहें तो मार्क या ग्रेड की जगह पर भी Get का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि Get समथिंग टू अचीव और be given a particular marks और ग्रेड इन एन एग्ज़ाम। हम किसी एग्ज़ाम में कोई चीज़ प्राप्त करते हैं, जैसे कोई ग्रेड या मार्क्स है, उसके लिए हम लोग Get का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि उसे केमिस्ट्री में सी और इंग्लिश में बी मिला तो ही गॉट, ठीक है, ऑप्टेन मान सकते हो यहाँ पर, he got a C in chemistry and a B in English, sentence अपना करेक्ट है।
अगर हम Get के एक और यूज़ के बारे में बात करें तो उसका यूज़ इलनेस के सेंस में भी हो सकता है। इलनेस का मतलब क्या हुआ? Get something to become affected with an illness, किसी बीमारी से, किसी दर्द से परेशानी होना, समस्या होना। जैसे कि मुझे कोल्ड तुमसे लग गया या फिर मुझे तुमसे कोल्ड लग गया है, मैं जैसे बोलना चाहूँ तो लगने का सेंस यहाँ पर, बीमारी लगना। I got this cold of you, हम यहाँ पर फ्रॉम का भी यूज़ कर सकते हैं, मुझे तुमसे जुकाम लग गया है, ठीक है। उसे ज़्यादातर बहुत बुरा सिर दर्द होता है। अब यहाँ पे होने का सेंस है तो भी हम Get का यूज़ करेंगे। She gets really bad headaches. अभी सेंटेंस मेरा प्रेजेंट इंडेफिनिट में है तो ये सेंस निकाला कि ज़्यादातर उसको ऐसा काम होता है। हम चाहें तो उसकी जगह ऐसा लिख सकते हैं, she often suffers from really bad headaches. Clear? Next, हम इसका यूज़, Get का यूज़ कॉन्टैक्ट के तौर पे भी कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट का मतलब get somebody to be connected with somebody by telephone, किसी से टेलीफोन के द्वारा जुड़ना। जैसे कि मैं मैनेजर से बात करना चाहता था लेकिन बात सेक्रेटरी से हो पाई, मतलब मैंने मिलाया तो मैनेजर से बात करने के लिए था लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ कि मेरी बात सेक्रेटरी से ही हो पाई। तो हम इसको लिख सकते हैं, I wanted to speak to the manager but I got his secretary instead, लेकिन मैं सेक्रेटरी से बात हो पाई। अब यहाँ पे गॉट का मतलब क्या हुआ, बात हो पाना, इंस्टीड का मतलब लेकिन के सेंस में, लेकिन इसकी जगह ये हुआ, बदले में ये हुआ, तो इंस्टीड का यूज़ बदले के सेंस में यहाँ पर लिखा हुआ है। अब यहाँ पे इसका मतलब बट तो है वो ठीक है, लेकिन हम लोग इंस्टीड का यूज़ करते हैं इसके बदले में, लेकिन ऐसा हो गया है, इस सेंस में यहाँ पर लिखा हुआ है। और Get का यूज़ कैसे हुआ आपने देख लिया है। स्टेट और कंडीशन के लिए भी Get का यूज़ करते हैं। ये यहाँ पर एक लिंकिंग वर्ब की तरह यूज़ होता है। To reach a particular state और condition, to make somebody something या yourself reach a particular state और कंडीशन। जैसे कि हम क्या करते हैं, टू Get का यूज़ जो है उसके बाद हम लोग कोई एंग्री, बोर्ड, हंग्री, फैट, कोई ना कोई एडजेक्टिव का यूज़ करते हैं जो कि कंडीशन है, कोई स्टेट बताता है। जैसे कि तुम्हें यहाँ इस मौसम की जल्द ही आदत हो जाएगी, मतलब आप यूज टू हो जाओगे जल्दी से। जैसे soon you will get used to the climate here. अब यूज्ड टू यहाँ पर जो है एक एडजेक्टिव का यूज़ यहाँ पर हुआ है, ठीक है, हम इस तरह से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो Get का मतलब क्या है, उसकी आदत हो जाना, उस कंडीशन में हो जाओगे आप। एक और सेंटेंस देखो, देर हो रही है हमें चलना चाहिए। अब देर होना एक स्टेट, एक कंडीशन के बारे में बात हो रही है। We ought to go, it's getting late. कैसा हो रहा है, लेट हो रहा है। तो लेट क्या यहाँ पर है, एक यहाँ पर एडजेक्टिव तरह यूज़ हुआ है और यहाँ पर Get जो है सभी जगह लिंकिंग वर्ब की तरह यहाँ पर यूज़ हुआ है, ठीक है।
फिर एक यूज़ जो Get का है वो यहाँ पर कपड़े पहनने या उतारने के सेंस में होता है। जैसे कि उन्होंने गर्मियों में शादी करने की सोची है, तो हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि they plan to get married in the summer. एक तो ये क्लियर हुआ। वो ऊपर तैयार हो रही है, अब यहाँ पे तैयार होने के सेंस में she is up upstairs getting ready, वो ऊपर है और क्या हो रही है, तैयार हो रही है, गेटिंग रेडी, कपड़े पहन रही है, ठीक है। वीकेंड मेरी कार चोरी हो गई, कैसे यूज़ कर सकते हैं, my car got stolen at the weekend. अब यहाँ पे वॉज का भी यूज़ सकते हैं और गॉट का भी यूज़ हम लोग कर सकते हैं, दोनों सेंटेंस हमारे ठीक होंगे। फिर हम Get का यूज़ जो है वो समथिंग या समबडी और एडजेक्टिव का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अपनी ड्रेस गंदी मत करो, तो don't get your dress dirty. अब देखो यहाँ पर Get के बाद क्या आया, वो चीज़ आई, ठीक है, और उसके बाद एडजेक्टिव, कैसी, डर्टी मत करो। अपनी उंगलियां दरवाजे मत, सॉरी उसकी उंगलियां दरवाजे में दब गईं, तो कैसे बन सकता है, he got his finger caught in the in the door. अब कॉट जो है ये एडजेक्टिव तरह काम कर रहा है जो कि इस फिंगर्स के बारे में बातचीत कर रहा है। Which have been got, which sorry which had been got, जो कि फंस गई जा करके, यहाँ पे विच हैड बीन करके हेल्पिंग वर्ब छुपी हुई है। हेल्पिंग वर्ब कब ओमिट होती, कंजंक्शन कब ओमिट होते हैं, इसके बारे में डिटेल में मैंने वर्ब एडवांस में पढ़ा रखा, आप जा करके देख सकते हो। फिर एक और बात करें, उसने जल्दी से बच्चों को विद्यालय के लिए तैयार कर दिया है, इसका मतलब ड्रेस में तैयार होना किया है। She soon got the children ready for school. अब रेडी कौन हुआ है, बच्चे हुए हैं, एडजेक्टिव का यूज हुआ बच्चों के लिए। नेक्स्ट, इंट्रांसिटिव तौर पे Get का यूज कर सकते हैं to do something to reach the point at which you feel know or या ई टी सी समथिंग, किस चीज़ के बारे में आपको जानकारी होना। जैसे कि तुम्हें कुछ समय बाद समझ आ जाएगा कि ये चीज़ें मायने नहीं रखती हैं, मतलब कुछ समय कुछ ना कुछ ऐसा होगा कि तुम्हें ये रियलाइज़ हो जाएगा कि ये चीज़ें मायने नहीं रखती, किसी न किसी तुम पॉइंट पर पहुंच जाओगे, तुम्हें ये जानकारी हो जाएगी। तो कैसे यूज़ करेंगे, after a time you get to realise that these things don't matter. Clear. Next one देखते हैं, तुम्हें वो पसंद आएगी बस एक बार तुम उससे उसे जान जाओ। तुम्हें वो पसंद आ जाएगी बस तुम एक बार उसे जान जाओ। तो you will like her once you get to know, जब तुम एक बार उसको जान जाओगे ना तो तुम्हें वो पसंद आने लगेगी। इसको आप ऐसे भी बोल सकते हो और लिख सकते हो। तो यहाँ पर भी कोई ना कोई चीज़ को जानना है पहचानने के बारे में बातचीत चल रही है, Get टू नो, पता चल जाएगा, जान जाओगे, ठीक है। नेक्स्ट, उसका पीना एक समस्या बन रही है, मतलब उसका पीना मतलब उसकी ड्रिंकिंग जो है एक समस्या बनती जा रही है। तो हम इसको ऐसे बोल सकते हैं, his drinking is getting to be a problem. His drinking is getting to be a problem. उसकी पीने की समस्या जो है एक, एक समस्या बन रही है, मतलब पीना जो है एक समस्या के रूप में बन चुका है और ये जो पीने की जो आदत है वो एक समस्या के तौर पर अब जानी जाने लगी है। ठीक है, नेक्स्ट, अब वह एक बूढ़ी महिला हो रही है, इसका मतलब शी इज़ गेटिंग ओल्डर। तो हम ऐसे बोल सकते हैं she is getting to be an old lady now. अब वो एक बूढ़ी महिला हो रही है। सेंटेंस अपना सही है। यहाँ पे कोई ना कोई स्टेट या कोई ना कोई कंडीशन में कोई ना पॉइंट पर पहुँच रहा है कोई ना कोई इंसान, उस सेंस में यूज़ होता है। और यहाँ पर जो Get आपकी जो वर्ब है वो इंट्रांसिटिव के तौर पर यूज़ हो रही है। ठीक है, अब इसका नेक्स्ट यूज़ देखते हैं मेक या परस्यूट के सेंस में, मतलब किसी से कोई काम करवाना, जहाँ पर हम लोग मेक और परस्यूट की जगह हम लोग Get का यूज़ कर सकते हैं। किसी इंसान से या कोई चीज़ करवाना, ठीक है, ये आपके ट्रांजिटिव वर्ब की तरह यूज़ यहाँ पर होता है। जैसे कि get somebody something to do something. Example के तौर पर, मैं आज सुबह कार चालू नहीं करवा पाया, मतलब कार चालू होनी थी लेकिन मैं खुद नहीं बल्कि किसी दूसरे से काम करवाना था, लेकिन वो उस कार को चालू नहीं कर पाया। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, I could not get the car. देखिए समबडी या समथिंग जो भी कुछ होगा वो, वो यहाँ पर रखा जाएगा, फिर उसका जो अगला काम होगा वो यहाँ पर रखा जाएगा, लेकिन वो इन्फिनेटिव को फॉलो करता है आपका Get. ये आपको याद रखना है। I could not get the car to start this morning. आज सुबह मैं अपनी कार को चालू नहीं करवा सका, मतलब वो ठीक नहीं करवा सका। आप जो भी कुछ बोलना चाहो बोल सकते हो यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर आप चाहो तो Get हटा करके मेक लगा सकते हो, लेकिन इतना याद रखना है जब मेक का यूज़ पॉजिटिव वर्ब की तरह यूज़ होता है तब वहाँ पर वो एक्टिव वॉइस में इन्फिनेटिव को फॉलो नहीं करता है, मतलब यहाँ पर आपका टू नहीं आएगा। अगर यहाँ पर मेक लगा दिए तो टू नहीं आएगा, Get लगाओगे तो टू आएगा। ये लॉजिक क्या है ये मैंने पढ़ा रखा आपको पॉजिटिव वर्ब की वीडियोस में, बहुत ही डिटेल में आप जाके वीडियो में देख सकते हो। फिर अगला यूज़ हम देखें, अगर उसने अपनी बहन से अपना होमवर्क, अपने होमवर्क में मदद ली, मतलब उसने अपने सिस्टर से अपने होमवर्क में मदद ली, इसका मतलब ये कि उसने काम खुद नहीं किया होमवर्क, उसने अपनी सिस्टर से करवाया, यही तो उसका सेंस निकला है। आप चाहो तो उसको ऐसे भी बोल सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो। तो इसको हम ऐसे बना सकते हैं, he got his sister, somebody आ गया है, टू हेल्प हिम।
खुद सहायता ली विद हिज होमवर्क, अपने होमवर्क में उसने अपने सिस्टर से अपने होमवर्क में सहायता ली, मतलब उसने अपने सिस्टर से होमवर्क करवाया। तो यहाँ पर हम लोग Get का यूज़ कर सकते हैं कॉस्टिव वर्ब की तरह। तुम उसे कभी समझ नहीं पाओगे, तुम उसे कभी समझ नहीं पाओगे, तो हम कैसे बना सकते हैं, you will never get him to understand, या फिर तुम उसे कभी नहीं समझा पाओगे, हम इसको ऐसे ही बोल सकते हैं, तुम उसे कभी नहीं समझा पाओगे, ये इसका ज़्यादा अच्छा रहेगा सेंटेंस, तुम उसे कभी नहीं समझा पाओगे, ठीक है। अब अगर हम एक और Get के यूज़ के बारे में बात करें तो अभी हमने देखा था Get के बाद समबडी या समथिंग आता है तो उसके बाद टू प्लस वी वन आता है, लेकिन यहाँ पर आई एन जी फॉर्म आ रही है। इसका मतलब क्या है, ये बहुत ही कम लोगों ने देखा होगा सेंटेंस। इसका मतलब ये कि वो काम वहाँ पर कंटिन्यू रहता है। अगर टू डू लिखा है इसका मतलब वो काम करवाना है, और डूइंग का मतलब क्या है कि वहाँ पर कोशिश की जा रही है उस काम को, काम के लिए। जैसे कि क्या तुम सच में उस कार को फिर से चला सकते हो, मतलब आप कोशिश कर रहे हो और मैं पूछ रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है क्या, तो हम इसको ऐसे बना सकते हैं, can you really, can you really that car going again. अब देखो यहाँ पर टू गो नहीं है, इसका मतलब क्या है, अगर मैं टू गो लिखूं ये काम अभी हुआ नहीं लेकिन बाद में होगा, प्लानिंग चल रही है। अगर मैं गोइंग लिखता हूँ इसका मतलब कोशिश चल रही है, हो सकता है वो चालू भी हो जाए, तो मैं पूछ रहा हूँ एक तरीके से, ये दोनों डिफरेंस होता है। एक और देख लो, उससे बात करना मुश्किल नहीं है, मतलब उससे बात करना, यहाँ पर एक और साल लगा दीजिए, उससे बात करना मुश्किल नहीं है, समस्या उसे रोकना है। जैसे कि it is not hard to get him talking, उससे बात करना मुश्किल नहीं, मतलब ये है कि अगर मैं उससे बात करने लगूं तो वो बात ना करे ऐसा नहीं है, वो बात करने लगेगा। समस्या ये है कि उसे रोकना मुश्किल है, मतलब the problem is stopping him. अगर उसने एक बार बात करना शुरू कर दिया फिर उसे रोकना बड़ा मुश्किल हो जाता है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि इससे बात करूँ कि ना करूँ। तो सेंटेंस का मीनिंग ये कन्वे हो रहा है कि वो बात तो करता है और बात होने को भी है, वो बात भी कर रहा है किसी न किसी से। अगर मैं अभी बात करना शुरू कर दूँ तो प्रॉब्लम ये है कि वो बात तो करने लगेगा लेकिन फिर उसे रोकना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि फिर बात कंटिन्यू करता रहेगा। अब Get का एक और यूज़ देखते हैं, Get समथिंग डन। ये याद रखना कि ये वाला स्ट्रक्चर जो है वो पैसिव वॉइस में जाता है, ये वाला स्ट्रक्चर पैसिव वॉइस में जाता है, और जो उसके पहले भी पढ़ रहे थे वो एक्टिव वॉइस में जाता है। इनका तरीका क्या होता है, इनकी रूलिंग क्या होती है, वो सारी वीडियो में अलग से सेपरेट वीडियो कॉस्टिव वर्ब्स नाम के दो या तीन वीडियोस में मैं बता चुका हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हो।
अब यहाँ पर ये वर्ब ट्रांजिटिव में होती है, इसका मतलब इसका एक्टिव पैसिव दोनों बनेगा। दूसरी बात ये है, Get समथिंग डन का मतलब होता है to cause something to happen और टू बी डन, कोई चीज़ करवाना या कोई चीज़ होना, उसका कारण होना यहाँ पर दिखाया जाता है। जैसे कि अगर मैं ये कहूँ मुझे अपने बाल कटवाने चाहिए, इसका मतलब ये क्लियर है कि बाल का काटने का जो काम है वो मैं खुद नहीं करूँगा, वो कोई ना कोई और करेगा। अब कौन करने वाला उसका नाम यहाँ पर दिया नहीं है, तो ये पैसिव वॉइस सेंटेंस गया है। अगर मैं ये कहूँ कि मुझे अपने बाल नाई से कटवाने चाहिए तो ये सेंटेंस एक्टिव वॉइस में रहेगा, क्योंकि उस सेंटेंस में काम करने वाले का नाम भी दिया जा रहा है। तो इसको हम ऐसे बनाएंगे, I must get my hair cut. यहाँ पर जो भी वर्ब आएगी वो थर्ड फॉर्म में ही आएगी। इस डन का मतलब यहाँ पर ये है कि यहाँ पर जो भी वर्ब आएगी वो थर्ड फॉर्म ही आएगी। क्लियर? एक और देखो, मैं यह पूरा कार्य कभी भी, मैं यह पूरा कार्य जो है वो कभी भी पूरा नहीं करवाऊंगा, मतलब ये कंप्लीट वर्क जो है वो कभी भी मैं फिनिश नहीं करवाऊंगा। तो मैं इसको ऐसे बोल सकता हूँ, I will never get all this work finished. जितना काम दिखाई दे रहा है ये पूरा फिनिश नहीं होगा, जितना हो रहा है उतना होने दो, ठीक है। फिर नेक्स्ट एक और यूज़ होता है स्टार्ट का। स्टार्ट की जगह हम लोग Get का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि Get डूइंग समथिंग का मतलब होता है टू स्टार्ट डूइंग समथिंग, कोई चीज़ शुरू कर देना। जैसे कि मुझे उससे बात करनी शुरू करना था, मतलब मुझे उससे बात स्टार्ट कर देनी चाहिए थी। तो मैं इसको ऐसे बोल सकता हूँ, I got talking to her, मतलब उस लड़की से मुझे बात शुरू कर देनी चाहिए थी। इस सेंस में हम उसको लिख सकते हैं। अभी तक हम लोग ये देखा था, ग्रामर में काफ़ी ज़्यादा पढ़ चुके हैं कि Get के बाद टू प्लस वी वन आता है, I N G भी आती है, इसमें काम स्टार्ट होना चाहिए, ये आपको याद रखना है। एक और सेंटेंस देखिए, हमें जल्द ही जाने की ज़रूरत है या जाना चाहिए। या तो मैं ऐसे बोलूँ कि हमें जल्द ही जाने की ज़रूरत है या फिर हमें जल्द ही जाना चाहिए, इन दोनों सेंस में सेंटेंस एक ही बनेगा, we need to get going soon. इन दोनों का सेंटेंस एक ही तरीके से बनेगा, यानी कि दोनों में स्टार्ट का ही सेंस आ रहा है। I start talking to her, I need to start going soon. इन दोनों जगह पे Get की जगह पे हम लोग स्टार्ट का यूज़ कर सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, अपॉर्चुनिटी जो आपकी होती है उसके लिए भी हम लोग Get का यूज़ कर सकते हैं। Get टू डू समथिंग का मतलब to have the opportunity to do something, एक मौका मिला है कुछ करके दिखाने का। जैसे कि उसे सभी नए सॉफ्टवेयर ट्राई करने का मौका मिला, अपॉर्चुनिटी मिली है, तो हम लोग इस सेंस में जो मौका मिला है इसको हम लोग Get के तौर पर यूज़ करेंगे। ही गॉट टू ट्राई, याद रखना यहाँ पे टू प्लस वी वन का यूज़ हो, क्योंकि काम होने को होगा, अभी हुआ नहीं है, सोचा जा रहा है, प्लानिंग चल रही है। और I N G होता है इसका मतलब वो काम इमीडिएटली शुरू होने वाला है या वो जारी है वहाँ पर, इतना फर्क होता है। He got try out all new software, sentence अपना सही बना है।
ये ठीक नहीं है, अब मैं पहले कभी नहीं आऊँगा। ये ठीक नहीं है, अब मैं पहले कभी नहीं आऊँगा। तो इट्स नॉट फेयर, ये ठीक नहीं है। I never get to go first, मैं पहले कभी नहीं जाऊँगा। मतलब फर्स्ट का मतलब मैं बारी जाती है ना, पहली बारी दूसरी बारी, मतलब पहले आप जाओ फिर आप जाओ, तो मुझे जो पहले भेजा गया था ना, अब वो पहले जाने वाला काम मैं कभी नहीं करूँगा। फिर आगे देखें, अराइव, आने के सेंस में भी हम लोग यहाँ पर Get का यूज़ करते हैं, लेकिन इतना याद रखना कि Get के बाद या तो कोई एडवर्ब आएगा या कोई प्रपोजिशन आएगी, जिसका मतलब वहाँ पर निकलेगा अराइव एट, कहीं पहुँचना या कहीं रीच और अराइव दोनों की चीज़ें हैं, किसी प्लेस पर या किसी पॉइंट पर, यानी किसी बातचीत के निष्कर्ष पर या कोई स्थान पर पहुँचने के लिए हम लोग Get का यूज़ करेंगे। ठीक है, जैसे कि हम न्यू दिल्ली सात बजे पहुँचे, ठीक है, तो अराइव की जगह हम लोग वहाँ पर रीच की जगह Get का यूज़ कर सकते हैं। We got to New Delhi at seven o'clock, क्योंकि एडवर्ब और प्रेपोजिशन का यूज़ हमें चाहिए वहाँ पर, इसलिए हम लोग वहाँ पर प्रेपोजिशन या एडवर्ब का यूज़ करेंगे। अगला, तुम पिछली रात बहुत देरी से आए या फिर पहुँचे, इन दोनों सेंटेंस का एक ही बनेगा, you got in very late last night, पिछली रात तुम काफ़ी देरी से आए, तो रीच्ड की जगह या अराइव्ड की जगह हम लोग यहाँ पर गॉट का यूज़ करेंगे। तुम यहाँ किस वक्त पहुँचे, तो what time did you get here, sentence अपना सही है। मैंने यह पुस्तक बहुत नहीं पढ़ पाई है, मतलब ये बुक जो है मैंने काफ़ी नहीं पढ़ी अभी, मैं अब भी पढ़ ही रहा हूँ, मैं अभी इसे पढ़ ही रहा हूँ। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, I haven't got very far with the book, I haven't got very far with the book I am reading, मैं अभी भी पढ़ रहा हूँ, मैं अभी भी पढ़ ही रहा हूँ इस तरीके से। अब हिंदी कैसे बोलो, इसको ट्रांसलेशन आप ऐसे बना सकते हो। अच्छा, दूसरी बात एक ये है, एक सेंटेंस आपका ये है, एक सेंटेंस आपका ये है, <coughs> सॉरी, और बीच में कोई कंजंक्शन नहीं है, तो उसको आप ऐसे भी ले सकते हो, आप चाहो तो यहाँ पर सेमी कॉलन का भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि बात आगे बोली जा रही है। नेक्स्ट यूज आपका है मूव या ट्रेवल की जगह। आप मूव या ट्रेवल वर्ड की जगह पर Get का यूज़ कर सकते हो। इसका यूज ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव दोनों वर्ब की तरह Get का ही होगा, जिसका मतलब होगा किसी एक जगह से कोई दूसरी खास जगह पर जाना या in a particular direction something with difficulty to make somebody something do this, कि इंसान से कोई काम करवाना है, कोई खास जगह पहुंचना है, कोई विषम परिस्थिति में संघर्ष करके वो काम करना है। जैसे कि अच्छा, इसमें एक बात और याद रखना है कि जब इंट्रांजिटिव की तरह इसका यूज़ होगा तब इसमें एडवर्ब या प्रीपोजिशन आएगा जो कि प्लेस को इंडिकेट करेगा। ठीक है, ब्रिज तहस नहस हो गया था, तहस नहस मतलब डिस्ट्रॉय हो गया था, इसलिए हम नदी को पार नहीं कर सके। अब पार नहीं कर सके तो यहाँ पर Get का यूज़ करेंगे। The bridge was destroyed, पैसे वॉज बना हुआ, सो इसलिए we could not get, get का मतलब पार करना है यहाँ पर, we could not get across the river. अब Get का मतलब प्राप्त निकालोगे जिसका मतलब है कि नदी के पार जाकर प्राप्त नहीं कर पाए, नहीं, यहाँ पर मतलब है हम वहाँ तक नहीं पहुँच पाए, मूव नहीं कर पाए, दूसरी जगह पर ट्रेवल नहीं कर पाए, कैसी डिफिकल्ट सिचुएशन में। नेक्स्ट, वो सोने चली गई। अब यहाँ पर चली गई, she got into bed. अब यहाँ पे आपने गो सुना होगा ज़्यादातर कि she, she went into the bed, ऐसे तो आपने सुन रखा, वहाँ पे आप गॉट का भी यूज़ कर सकते हो, यानी कि Get का यूज़ कर सकते हो। वह लेडर से नीचे आ गया, मतलब जो सीढ़ियाँ थीं उनसे वो नीचे आ गया है। He got down from the ladder. अब अगर ध्यान दो आप कि सभी जगह Get का यूज़ हुआ है, लेकिन उसके बाद एक फ्रेज यूज़ हुआ है प्रेपोजिशनल, जो कि एक प्लेस को शो कर रहा है, और यही इसका एक पर्पस है समझाने के लिए कि किस तरह से यहाँ पर यूज़ होगा Get का। फिर और कुछ देखिए, हम सुबह तीन बजे तक सोने नहीं गए, मतलब तीन बज गए थे सुबह के, हम तब भी नहीं सोए थे। We did not get, अब Get के लिए हम लोग गो का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था। We did not get to bed until three A M, सुबह के तीन बजे तक। हमें बस कहाँ मिलेगी, where do we get the bus. Sentence आपका प्रेजेंट के इंडेफिनिट में है। मैं अगले स्टेशन पर उतर रहा हूँ, मतलब मैं वेट कर रहा हूँ नेक्स्ट स्टेशन का, और जैसे ही वो आएगा मैं उतर जाऊँगा। तो Get डाउन या Get ऑफ का यूज़ हम लोग करते हैं। I am getting off, उतरना, आप चाहें तो गेटिंग ऑफ की जगह पर लीविंग द ट्रेन ऐसे ही बोल सकते हो। I am getting off at the next station, यहाँ पर लीविंग द ट्रेन पूरा लिखा जाएगा या फिर गेटिंग ऑफ केवल लिख दो, तो गेटिंग ऑफ का सेंस निकलता है ट्रेन से नीचे उतरना, और स्टेशन यहाँ पर लिखा हुआ तो सेंस दे रहा है स्टेशन का ही, मतलब ट्रेन का। तो I am getting off, I am getting off at the next station, या फिर आप बोल सकते हो I am leaving the train at the next station. ठीक है, वे कहाँ हैं, where have they got to. एक तो तरीका ये है जो कि फॉरेनर्स बोलते हैं, एक तरीका ये सिंपल वाला है, वेयर आर दे, वे कहाँ पर हैं। दोनों सेंटेंस अपने करेक्ट हैं। नेक्स्ट, आधी रात हो गई है, हम घर पहुँच रहे हैं, यानी कि आधी रात हो गई है और इस हिसाब से जो हमने जो अनुमान लगाया है उस हिसाब से हम लोग घर पहुँच रहे हैं, परेशान मत हो, मतलब समझाया जा रहा है वहाँ पर कि इस टाइम के अकॉर्डिंग हम लोग सही पहुँच रहे हैं टाइम पर। We must be getting home, it's past midnight, मतलब रात्रि की भी आधी रात, मतलब रात जो आधी रात होती है उसके भी काफ़ी ज़्यादा टाइम बीत चुका उससे भी, इसलिए अंदाजे कि हम लोग घर पहुंच रहे हैं और हम लोग पहुंच ही रहे हैं।
नेक्स्ट, एक तरीका इसका और होता है, तो Get, समबडी या समथिंग के बाद हम लोग एडवर्ब या प्रेपोजिशन का यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ करेंगे? जनरल को यह ट्रूप्स उस नदी के पार करना था। जनरल का मतलब एक पोस्ट है यहाँ पर, उनको ट्रूप्स को उस नदी के पार करना था। The general had to get the his troops across the river. यहाँ पर समथिंग का यूज़ दिया गया, बाकी का एक आपका फ्रेज जुड़ा हुआ है। जबकि इसके पहले वाले यूज हमने देखा था Get के बाद डायरेक्ट ये वाला फ्रेज आ रहा था। अब की बार आप चाहें तो इसका खुद का ऑब्जेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं। हम पियानो को दरवाजे से नहीं ला पाए, तो we could not get the piano through the doors. ये आपका एडवर्ब फ्रेज हो गया और यहाँ पर इसका Get का ऑब्जेक्ट हो गया, किस चीज़ को नहीं ला पाए। हम टैक्सी ही बुला लेंगे और तुम्हें घर पहुँचा देंगे, यानी मतलब हम किसी की चीज़ का वेट कर रहे थे तो ऐसा लगा एक काम करो टैक्सी ही बुला लो और हम तुम्हें घर पहुँचा देंगे। तो we had better call a taxi. अब यहाँ पर हैड बेटर आपको याद रखना है, जिसका मतलब होता है शुड। हैड बेटर मतलब सुझाव देना एक तरीके से, ये अच्छा होगा, ये अच्छा होगा कि हम लोग टैक्सी बुला लें एंड Get you home, तुम्हें घर पहुँचा दें ताकि तुम समय से घर पहुँच जाओ, जो भी आपका सेंस हो यहाँ पर। इस तरह से हम इसका यूज़ कर सकते हैं। मैं ढक्कन बंद नहीं कर सकता, मतलब I can't get the lid off. ढक्कन जो मैं बंद नहीं कर पा रहा हूँ, तो उस सेंस में हम लोग I can't get the lid off हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। फिर एक यूज़ होता है ट्रांसलेट तौर पर Get का, लेकिन उसका पैसिव वॉइस नहीं बना सकते हैं, जिसका यूज़ होता है Get समथिंग, जिसका मतलब निकलता है to use a bus, taxi, plane. Aeroplane है, टैक्सी है, बस है, किसी चीज़ का यूज़ करना, उसको पकड़ना है, कहते हैं हम पक, उसको पकड़ लेंगे वहाँ पर, उस सेंस में Get का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमें देरी हो रही है, चलो टैक्सी ले लेते हैं, देरी हो रही है चलो टैक्सी ले लो, बस नहीं आ रही, ट्रेन नहीं आई, जो भी कुछ है वहाँ पर सिचुएशन, तो चलो टैक्सी ही ले लेते हैं। तो we are getting to be late, हमें देरी हो रही है, लेट्स Get अ टैक्सी, एक काम करते हैं टैक्सी ही ले लेते हैं। तो कैच के सेंस में यहाँ पर Get का यूज़ हम लोग कर सकते हैं। मैं ज़्यादातर कार पर जाने के लिए बस लेता हूँ, सॉरी यहाँ पर काम होगा, मैं ज़्यादातर काम पर जाने के लिए बस लेता हूँ। तो यहाँ पे कैसे बनेगा, I usually get the bus to work, काम पर जाने के लिए मैं ज़्यादातर बस लेता हूँ। नेक्स्ट, मील, भोजन के लिए भी हम लोग Get का यूज़ करते हैं। अब ख़ासतौर पर ये ब्रिटिश इंग्लिश में यूज़ होता है, जिसका यूज़ ट्रांसलेटिव तौर पर होगा Get का, नंबर एक। नंबर दूसरी बात, टू प्रिपेयर अ मील, भोजन बनाने के सेंस में, जैसे कि Get समथिंग, लंच कौन बना रहा है, who is getting the lunch, who is preparing the lunch, who is making the lunch, who is cooking the lunch, ये सारे सेंटेंस सही हैं। और मेकिंग है, कुकिंग है, प्रिपेयरिंग, सभी जगह हम लोग गेटिंग का यूज़ या कि, यानी कि Get का यूज़ हम लोग कर सकते हैं।
एक और यूज़ है Get समथिंग फॉर समबडी, किसी चीज़, कोई चीज़ किसी इंसान के लिए लाना या खुद के लिए लाना, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। मुझे घर पहुंचना चाहिए और किड्स के लिए यानी बच्चों के लिए चाय बनानी चाहिए। कैसे होगा? I must go home and get the tea. अब देखो यहाँ पे समथिंग आ गया, किसके लिए? बच्चों के लिए, फॉर द किड्स। ये हमने बहुत पहले भी देखा था, अभी कुछ समय पहले इस वीडियो में, कि यहाँ पर हमने जब फॉर लगाया था मदर के लिए, यहाँ प्रेजेंट आया था तो प्रेजेंट पीछे कर दिया था, मदर आगे आ गई तो फॉर हट गया, हट गया था यहाँ से। ठीक उसी तरह से हम लोग उसको दोबारा लिख सकते हैं, मुझे घर पहुँचना चाहिए और किड्स के लिए चाय बनानी चाहिए। हम इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, I must go home and get. यहाँ पर किड्स आगे कर दिया, टी पीछे कर देंगे तो आपका फिर फॉर हट जाएगा। अब यहाँ पर सेंटेंस का ये मतलब नहीं कि बच्चों की चाय बनानी चाहिए, बच्चों की चाय नहीं, सेंस ये बच्चों की चाय अगर मैं बोलता हूँ कि बच्चों की चाय रेडी है, इसका मतलब ये नहीं कि मैं बच्चों को लिए और फ्राई पैन में जाकर के या टी पैन में उसको, उसकी चाय बना दी बच्चों की, नहीं, बच्चों के लिए। यहाँ पर फॉर आपका हाइड हो गया है। क्यों? जब आपका इन, आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट पहले और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बाद में आता है तब आपसे फॉर या टू हट जाता है। ये हमने वर्ब एडवांस डिटेल में देख रखा है। नेक्स्ट, टेलीफोन या डोर के लिए भी Get का यूज़ करते हैं। Get समथिंग ट्रांजिटिव वर्ब के तौर पर Get का यूज़ होगा। To answer the telephone और अ डोर, किसी ने नॉक किया दरवाजे पर उसको आंसर देना, या टेलीफोन पर किसी का आंसर देना, when somebody calls knocks etcetera. जैसे कि अभी तक आपने हिंदी देख ली थी सारी, अब मैं आपको यहाँ से हिंदी समझाना शुरू करूँगा और आपको अब चीज़ें अच्छी तरह से और समझ में आने लगेंगी। Will you get the phone, इसका मतलब ये क्या तुम उस फ़ोन का आंसर दे दोगे, यानी उत्तर दे दोगे, यानी उठा लोगे इसको। यहाँ पर इसका ये सेंस निकला है। एक और देखो, कैच के लिए या हेड के सेंस में Get का यूज़ होता है। Get समबडी, जिसका मतलब निकलेगा टू कैच और take hold of somebody specially in order to harm और पनिश देम। किसी सज़ा देने के लिए, किसी चोट पहुंचाने के लिए, एक तरीके से लीगल वे में या लीगल वे में किसी को पकड़ना है या कोई चीज़ है तो वहाँ पे Get समबडी का मतलब होगा उसको पकड़ लो या उसको हिट करो, उसको मारो। जैसे कि he was on the run for a week before the police got him. वो एक सप्ताह से भाग, भाग चुका था पुलिस की गिरफ्त में आने से पहले। पुलिस ने पकड़ तो लिया था लेकिन एक हफ्ते से वो गायब था। तो यहाँ पे गॉट का मतलब क्या हुआ, इस तरीके उसको पकड़ लिया है पुलिस वालों ने जब से वो फरार था। ठीक, फिर एक और यूज़ आता है Get का, टू Get समबडी। इसका मतलब यहाँ पर ये होगा कि किसी को आर्म से या रिस्ट से या थ्रोट से पकड़ लेना। जैसे कि she fell overboard and the shark got her. वो ओवर यानी कि उसकी जो बोर्ड थी उससे वो गिर गई और शार्क ने उसको पकड़ लिया है। ठीक है, एक और देखो, he thinks everybody is out to get him.
मतलब उसे ऐसा लगता है जैसे कि सभी लोग उसको हानि पहुंचाना चाहते हैं। इस सेंस में भी यहाँ पर Get का यूज़ हम लोग कर सकते हैं। इनफॉर्मल तौर पे इसका कैसे यूज़ होता है? I will get you for that, मैं तुम्हें उस चीज़ के लिए पकड़ लूँगा या तुम्हें उसके लिए उसकी मैं सज़ा दूंगा। इस तरह से इसका यूज़ कभी-कभी होता है, लेकिन इनफॉर्मल वे में। नेक्स्ट यूज जो इसका है वो Get समबडी होता है, जिसमें एडवर्ब या प्रीपोजिशन तो आएगा, जिसका मतलब होता है टू हिट और बाउंड वूंड समबडी, किसी को चोट पहुंचाना, किसी को घायल करने के सेंस में। जैसे कि the bullet got him in the neck, उसके गले में गोली लग गई। क्लियर, हिट करना या वूंड करना, एक घाव देना किसी को। अंडरस्टैंड, समझने के सेंस में। I got it, हम लोग बहुत बोलते हैं I got it, मैं समझ गया हूँ या मैं समझ गई हूँ, इस सेंस में गॉट का यूज़ करते हैं, यानी कि Get का यूज़ करते हैं। यहाँ पे ट्रांजिटिव वर्ब तो ये होती है, लेकिन ये इसका पैसिव नहीं बनता है। Get समबडी या समथिंग इनफॉर्मल वे में यूज़ होता है, जिसका मतलब निकलता है यहाँ पर टू अंडरस्टैंड समबडी या समथिंग, किसी इंसान को या कोई चीज़ को समझना, इसका ये सेंस निकलता है। जैसे कि I don't get you, मैं आपको समझा नहीं। अब यहाँ पे Get का मतलब पकड़ना नहीं है, Get का मतलब प्राप्त करना भी नहीं, इसका Get का मतलब अंडरस्टैंड यहाँ पर है। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आओ, सर इतने सारे Get के यूज़ हम पता कैसे करेंगे? अगर मैं आपसे ये कहूँ कि I don't get you, मैं अब हिंदी यहाँ पर क्यों नहीं लिख रहा हूँ? इसलिए मैंने हिंदी यहाँ पर नहीं लिखी ताकि आपको अब यहाँ पर सेंस निकालना शुरू आ जाए। अगर मैं ये आपसे बोलूँ I don't get you, तो इसका मतलब क्या निकलेगा? Get का मतलब क्या हो सकता है? मैंने आपको पनिश, मैं आपको पनिश नहीं करता हूँ, मैं आपको समझता नहीं हूँ, सब कुछ हो सकता है, लेकिन वो सिचुएशन पे डिपेंड करता है मैं कब इसको बोल रहा हूँ। अब ये मुझे कैसे पता चलेगा? टीवी, टीवी पे देखिए जो सीरियल्स आते हैं, जो मूवीज़ आती हैं इंग्लिश वाली, उसमें जिन सिचुएशन में वो चीज़ बोली जाती है, जिस सिचुएशन में सेंटेंस बोला जाएगा, वहाँ पर अंडरस्टैंड का ही सेंस निकलेगा। आप चेक कर लेना। I don't get you, मैं आपको समझ नहीं पाया, मतलब समझ नहीं पाता हूँ, मैं आपको समझ नहीं पाता हूँ इस तरीके से प्रेजेंट में है। She didn't get the joke, वो जोक समझ नहीं पाई पास्ट में, या उसको जोक समझ में नहीं आया। I don't get it, मैं ये समझा नहीं। Why would she do a thing like that, मैं समझ नहीं पाता हूँ कि वो इस तरह की चीज़ें क्यों करती है। ये सेंस इसका है। I get the message, मैं मैसेज समझ गया हूँ। You don't want me to come, अब मुझे तो आने के लिए मत कहो, अब तो मुझे आने के लिए मत कहो, या मुझे अब तुम, अब तुम ये मत चाहो कि मैं आऊँ, या तुम्हारी ये इच्छा है कि मैं आऊँ, तो ऐसा मत सोचो, मैं मैसेज समझ चुका हूँ।
एक इसका यूज़ होता है हैपन या एग्जिस्ट के सेंस में। Get समथिंग इनफॉर्मल वे में यूज़ होता है, यहाँ पे आपकी ट्रांसटिव वर्ब होगी लेकिन इसका पैसिव नहीं बनता है। टू Get समथिंग का यहाँ पर सेंस निकलेगा use to say that something happen और एग्जिस्ट, कोई चीज़ ऐसा हुआ करती थी। जैसे कि you get all these kids hanging around in the street. इस सेंटेंस में you get का मतलब यहाँ पर ये है there are all these kids hanging around in the streets, यानी कुछ ऐसे लोग थे जिनके साथ में, या कुछ ऐसे बच्चे थे जो स्ट्रीट में यहाँ वहाँ, हैंगिंग का मतलब है कि एक दूसरे से मिला करते थे, हैंग आउट किया करते थे, ठीक है। अब यहाँ पे you get का यूज़ हम लोग, Get का मतलब यहाँ पर आ, हो रहा है कोई ऐसी चीज़ हुआ करती थी, ठीक है। अब एक और देखो, they still get cases of typhoid there, उन्हें अभी भी, उन्हें अभी भी ये पता चलता है कि टाइफॉइड के केसेस वहाँ पर हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एडजस्ट करते हैं वो केसेस, ऐसा वहाँ पे ये घटना होती है, टाइफॉइड अभी भी होता है वहाँ पर, ठीक है। हैंगिंग का काम होता है वहाँ पर, मिलना जुलना है, घूमना फिरना वहाँ पर होता है। कंफ्यूज या एनॉय के सेंस में परेशान करना या कंफ्यूज होना है। Get somebody to make somebody feel confused, किसी को कंफ्यूज कर देना, because they don't understand something, क्योंकि वो किसी चीज़ को समझ नहीं पाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर पजल इसका यूज़ हम कर सकते हैं सिनोनिम के तौर पर। What is the capital of Bhutan, Bhutan की कैपिटल क्या है? You don't got me there, मुझे कंफ्यूज मत करो। एक तो ये है, जैसे कि भूटान की राजधानी क्या है, अगर उसने ये बोला you you have got me there, इसका मतलब एक ये हो सकता है कि मुझे मालूम नहीं है और मैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है, या मैं कंफ्यूज होकर इसका आंसर क्या हो सकता है, ये इसके सेंसेस निकलते हैं। फिर एक और यूज़ होता है एनॉय के सेंस में किसी को परेशान करना, जैसे कि what gets मी, जो चीज़ मुझे परेशान करती है ना, इज़ वो ये है having to do the same thing all day long, पूरे दिन एक ही काम करना और इस चीज़ से मैं तंग आ जाता हूँ, इसका मतलब यहाँ पर ये है। तो यहाँ पर ये बेसिकली एक नाउन क्लॉज के तौर पर यूज़ हुई है और नाउन क्लॉज जो है वो यहाँ पर सब्जेक्ट का काम करी इस इज का। अब ये कॉन्सेप्ट मैंने जो अभी बोला है ये क्लॉजेस वाले वीडियोस में मैंने डिटेल में बता रखा है। नेक्स्ट, अब आपका अगला यूज जो बड़ा स्पेशल है। अब यहाँ पर ये आपको समझना है कि Become है या Get है या गो है या Turn है, ये कुछ ऐसी वर्ब्स होती हैं जो अपने साथ एडजेक्टिव को फॉलो करती हैं और इन सभी का मतलब होना या बन जाना कुछ ऐसे निकलता है। जैसे कि these verbs are frequent, used frequently with the following adjectives, इनका यूज इन एडजेक्टिव साथ में काफ़ी ज़्यादा होता है। जैसे Become के साथ में इन्वॉल्व्ड है, क्लियर है, अकस्टम्ड है, प्रेग्नेंट है, एग्जिस्टेंट है।
एक्सटेंट सॉरी एक्सटेंट है, फेमस है, इल है, ये काफ़ी चीज़ें he became ill, he became involve, ऐसी चीज़ें, सी बिकेम प्रेग्नेंट, ऐसे शब्द काफ़ी आपने सुने होंगे, फ्रेजेस। ऐसी Get है, get use to, get better, get worse, pregnant है, टायर्ड है, एंग्री है, डार्क है, ऐसी चीज़ें आपने सुनी होंगी। इट इज़ गेटिंग डार्कर, अंधेरा हो रहा है। ऐसी गो है, go wrong, right, bad, white, crazy, bald, blind, ये गो के साथ में खासतौर पर एडजेक्टिव्स यूज़ होती हैं। अब ऐसा क्यों होता है, इनको बोलते हैं कॉलोकेशन तरीके से। कॉलोकेशन मतलब होता है ये फ्रेज रेडीमेड है, इसके साथ में यही यूज़ होगा। ये यहाँ पर रूल समझाना चाहता है आपको। Turn ब्लू है, सोअर है, खट्टा होना है, बैड है, रेड है, कोल्ड है, ये आपने सुने होंगे। द मिल्क Turn सोअर मतलब मिल्क जो है वो खट्टा हो गया है, तो यहाँ पे Become नहीं होगा, Get नहीं होगा, गो नहीं होगा, Turn का यूज़ करते हैं, ये ज़्यादातर यूज़ होते हैं ऐसे, ठीक है। अब become is more formal than get. अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे Become और Get में से किसका यूज ज़्यादा करेंगे ऊपर में से, तो देखने में ये आता है कि Become का यूज ज़्यादा होता है फॉर्मल वे में rather than get. I think आपको ये बात यहाँ तो समझ में आ गई होगी। अब इसकी थोड़ी सी माइनर बातें अगर हम करें तो बोथ चेंजेस या डिस्क्राइब, यानी इन दोनों में Become में और Get में क्या होता है कि both describe changes in people's emotion है, किसी इंसान के इमोशंस हैं, फिजिकल स्टेट है या नेचुरल या सोशल चेंजेस हैं, ये दोनों चेंजेस को शो करने के लिए हम Become और Get दोनों का यूज़ करते हैं, लेकिन ज़्यादातर हमें Become का यूज़ देखने को मिलता है। अब यहाँ पे कुछ और पॉइंट समझने वाले हैं कि अगर मैं गो की बात करूँ तो गो का यूज़ जो है वो नेगेटिव चेंजेस के लिए आता है, मतलब जहाँ पर नकारात्मक परिवर्तन हो रहे हों, जैसे देखो यहाँ पर रॉन्ग है, बैड है, क्रेजी है, बाल्ड है, ब्लाइंड है, ये नेगेटिव वाले हैं। हालांकि राइट भी वहाँ पर है, वाइट भी है, लेकिन खासतौर पर नेगेटिव के लिए ज़्यादातर देखने को मिलता है। यहाँ पे यूजली लगा हुआ है, हमेशा नहीं, ज़्यादातर ऐसा देखने को मिलता है। इसी जगह मैं बात करूँ अगर तो गो और Turn, इन दोनों का यूज़ इसके अलावा कलर चेंजेस में, मतलब अगर कहीं कलर कोई चेंज हो रहा है तब भी हम वहाँ पर गो और Turn का यूज़ करेंगे। जैसे कि वाइट है, राइट है, ठीक है, राइट नहीं बल्कि वाइट है, तो यहाँ पर Turn और गो दोनों का यूज़ हो सकता है। अगर हम बात करें Turn की, तो turn is also used for changes in the weather. अगर कहीं मौसम बदल रहा है, है ना, गर्मी से सर्दी हो रही, सर्दी से गर्मी हो रही है, तो भी हम वहाँ पर Turn का यूज़ करेंगे। ये तीन इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी थी। इसके अलावा एक आपको ये चीज़ याद रखनी है, इसमें अभी तक हम लोगों ने ये चीज़ देखी थी कि कुछ ऐसे, यानी कि Get के बाद कभी-कभी दो दो ऑब्जेक्ट्स आ रहे थे, तो आपको याद रखना है कुछ ऐसी वर्ब्स होते हैं जो दो ऑब्जेक्ट्स को फॉलो करती हैं, जैसे कि बैट है, ब्रिंग है, बिल्ड है, बाय है, कॉस्ट है, Get, गिव, बहुत सारी यहाँ पे वर्ब्स मैंने दे रखी हैं। ये सारी सारी वर्ब्स जो हैं वो यूजुअली, ज़्यादातर, मैं हमेशा नहीं बात कर रहा हूँ, ज़्यादातर दो ऑब्जेक्ट्स को फॉलो करती हैं। सबसे ईजी आपके लिए एग्जांपल ये समझने के लिए है, I gave you a pen, मैंने तुम्हें पेन दिया था। तो गेव होम आया आंसर यू, एक ऑब्जेक्ट, what तो आंसर आया पेन। तो ऑब्जेक्ट नंबर वन और ऑब्जेक्ट नंबर टू यहाँ पे दो यूज़ हुए हैं। हम चाहें तो इसको आगे पीछे कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा यहाँ पर अ पेन टू यू, ठीक है, दिया था। इस तरह से इन दोनों ऑब्जेक्ट का हम यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली ये कुछ ऐसी वर्ब्स हैं जो दो ऑब्जेक्ट्स को फॉलो करती हैं। अगर हम बात करें सेल्फ स्टडी के बारे में, तो मैंने कुछ यहाँ पर एग्जांपल्स दिए हैं आपके समझने के लिए, जो कि आपको पीडीएफ ये मिल जाएगी और कहाँ मिलेगी मैं फिर से आपको याद दिला दे रहा हूँ। ये सारे सारे एग्जाम्पल्स यहाँ तक फिफ्टी हो गए, ऑलमोस्ट सिक्सटी एग्जाम्पल मैंने दे रखे हैं। इनको आप सेल्फ स्टडी करना है पीडीएफ से और इनके नोट्स वगैरह बनाना है। पीडीएफ कहाँ मिलेगी वो देख लो। पीडीएफ आपको जो है वो मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी, UphaarClasses नाम से ही है। आप चाहें तो मुझसे डिस्कस करने के लिए या कोई चीज़ पूछनी है आपको तो टेलीग्राम पे पूछ सकते हो। आउट ऑफ इंडिया वाले सारे सारे लोग कहीं से भी हो, चाहे आप श्रीलंका से, चाहे भूटान से, नेपाल से हो, चाहे यूएस से हो, आप लोग मुझे टेलीग्राम से जुड़िए मुझसे। आप मुझे फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम और यूट्यूब सब्सक्राइब कर ही सकते हो। सभी जगह UphaarClasses नाम से है। बाकी के जो लोग इंडिया से हैं और जिनको नोट्स चाहिए, जिनको ग्रामर के मेरे नोट्स चाहिए लिखे हुए सारे सारे, और उसके 300 प्लस वीडियोस यूट्यूब पर अपलोड हैं जो हर एग्ज़ाम के लिए वैलिड हैं, जिसमें 50 से ज़्यादा मैं चैप्टर्स क्लियर किए हैं, उनकी हार्ड कॉपीज कंप्यूटर से टाइप की हुई वो आपके घर तक पहुँचे जाएंगी। उसके लिए आपको इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करना है। कॉल रिसीव नहीं होती तो आप व्हाट्सएप कर देना। आउट ऑफ इंडिया वाले जितने भी लोग हैं वो केवल और केवल मुझसे बाकी प्लेटफॉर्म्स यानी कि आपका जो बाकी बचे हुए हैं इन सभी पे मुझसे जुड़ सकते हो। कॉल या व्हाट्सएप केवल इंडिया वाले कर सकते हैं, और क्योंकि ये सर्विसेज जो हैं वो इंडिया के लिए चालू हैं, आउट ऑफ इंडिया के लिए चालू नहीं है। तो अब मिलते हैं हम नेक्स्ट कुछ ऐसे वीडियो में जो ऐसा ही हो जिसमें कंप्लीट यूज़ हो आपका।